तो कल हम लोग Article 84 तक कवर कर चुके थे Parliament के रिगार्डिंग। आज हम लोग 85 से शुरू करेंगे और देखते हैं कि कोशिश करेंगे कि आर्टिकल 100 तक तो पहुंच ही जाए जाए आज। देखिए, चीज़ों को साथ साथ में नोट करते जाइए क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में कि कौन से आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है, मैच कराने के लिए आ जाता है, ठीक है। या फिर जो किसी पर्टिकुलर आर्टिकल में जो पॉइंट लिखे हुए हैं वो पॉइंट दे दिया जाता है और वो पूछा जाता है कि वो किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग किया जाता है। तो इसलिए एक शॉर्ट नोट टाइप में इसको नोट जरूर करते हुए चलिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, Article 85, अनुच्छेद 85 की। ये क्या कहता है, देखिए, जब भी कोई सेशन आता है Parliament, जैसे लोकसभा मान लीजिए एकदम से गठित हुई, ठीक है, इलेक्शन हुए और इलेक्शन के बाद में जस्ट एकदम से सिटिंग हो रही है, या फिर नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो रहा है या नया ईयर ही शुरू हो रहा है, नया कोई सेशन शुरू हो रहा है, ठीक है, तो उस समय क्या करते हैं, उस समय जब संसद बुलाई जाती है, उसकी सब बैठक बुलाई जाती है, तो ये बुलाने का काम कौन करता है, ये कार्य कौन करता है, प्रेसिडेंट। ये काम कौन करता है, प्रेसिडेंट। अब मान लीजिए सेशन में नहीं है लेकिन प्रेसिडेंट अभी सत्र में नहीं चल रहा है काम, ठीक है, इस समय कोई सत्र में नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि कोई रूल ऐसा है, कोई सिचुएशन ऐसी है कि इस समय Parliament की बैठक होनी चाहिए, तो उस समय भी Parliament की बैठक के लिए प्रेसिडेंट बुला लेगा कि हाँ आप लोग की बैठक होगी, आप लोग का सेशन होगा, सत्र होगा, अधिवेशन होगा, आप लोग आइए, ठीक है। तो ये कौन करता है, ये कार्य कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है। किस अकॉर्डिंग करता है, Article 85 के अकॉर्डिंग। संसद के प्रत्येक सदन को, मतलब सिर्फ लोकसभा को ही नहीं, राज्यसभा को भी, दोनों को, दोनों को ही जब चाहे वो, जब उसको लगता है कि हाँ इस समय बैठक होनी चाहिए, अधिवेशन होना चाहिए, वो बुला सकता है। और एक याद रखनी है बात, आगामी सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तारीख, जैसे कि अगर कोई एक बैठक हो गई, अभी जैसे हमारा बजट सेशन चल रहा है, ठीक है, बजट सेशन चल रहा है और बजट सेशन मान लीजिए कल की डेट में ख़त्म हो जाता है, ट्वेंटी फोर्थ मार्च को ख़त्म हो जाता है, तो अगला सेशन जो है वो विद इन सिक्स मंथ में शुरू होना ही होना है। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रेसिडेंट की है। मतलब इस बैठक की, अभी जो बैठक चल रही है जो ट्वेंटी फोर्थ मार्च को ख़त्म हो रही है मान लीजिए, और अगली जो बैठक मान लीजिए शुरू होगी, मान लीजिए पाँच अगस्त को शुरू होती है, तो जो इस जो अगली बैठक पाँच अगस्त को शुरू हो रही, मानसून सत्र मान लीजिए शुरू हो रहा है, तो पाँच अगस्त को अगर शुरू हो रहा है तो चौबीस मार्च और पाँच अगस्त के बीच में सिक्स मंथ्स तक का ड्यूरेशन मैक्सिमम अलाउड है, उसके उसके पहले ही इसको शुरू कर देना, सिक्स मंथ से ऊपर नहीं जाना चाहिए। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रेसिडेंट की है कि दोनों के बीच में गैप नहीं होना चाहिए। तो अब आप बताइए कि अगर एक बैठक और दूसरी बैठक के बीच में मिनिमम सिक्स मंथ का अगर गैप, मैक्सिमम सिक्स मंथ का ही गैप हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है, तो वन ईयर में मिनिमम दो सेशन तो लाने ही पड़ेंगे, दो सेशन तो लाने ही पड़ेंगे। ये संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल बाउंडेशन है कि पर ईयर Parliament का दो सेशन होगा ही। ये बात इनडायरेक्टली यहीं से निकल कर आ रही है। इसीलिए जब कोविड ड्यूरेशन था, कोविड ड्यूरेशन था उस समय भी क्या किया गया, उस समय भी सेशन बुलाए गए, छोटे बुलाए गए लेकिन बुलाए जरूर गए, क्योंकि ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल बाउंडेशन थी। ठीक है, तो इस तरीके से जो चीज़ें हैं कि किस तरीके से सत्र बुलाया जाएगा, नहीं बुलाया जाएगा, कब बुलाया जाएगा, ये सारे डिसीजन कौन लेता है, ये सारे के सारे डिसीजन प्रेसिडेंट लेता है। एक बात हालांकि आप ये रखिएगा, यहाँ पर नाम है प्रेसिडेंट का, बट एक ठीक है, ये कौन लेता है, प्रेसिडेंट ये डिसीजन लेता है। लेकिन प्रेसिडेंट क्या अपने से ये डिसीजन ले लेता है? नहीं, प्रेसिडेंट कहने को तो यहाँ पर प्रेसिडेंट है, लेकिन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होती है वो उसको एडवाइस करती है कि हाँ अब आप इस समय बुला सकते हैं। वो उसके सलाह पर ही ये काम कर रहा होता है, अपने विवेक से नहीं कर रहा होता है। हालांकि ये चीज़ यहाँ पर लिखी हुई नहीं है। ठीक है, अब मान लीजिए सत्र चल रहा है, बीच में उसको विघटित करना है या फिर सत्रावसान करना, मतलब सेशन चल रहा है और बीच में सेशन को रोकना है, तो ये भी कौन डिसाइड करेगा, ये भी प्रेसिडेंट ही डिसाइड करेगा। कैसे डिसाइड करेगा? प्रेसिडेंट ही डिसाइड करेगा, और इसको भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस पर ही वो करता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस पर ही करता है। हालांकि ये बात भी यहाँ पर लिखी नहीं है। लोकसभा में अगर, लोकसभा में अगर मेजॉरिटी नहीं रही, मान लीजिए, ठीक है, जो गवर्नमेंट है उसकी मेजॉरिटी अगर नहीं रही, नई कोई गवर्नमेंट फॉर्म नहीं हो सकती, या फिर जो इस समय की गवर्नमेंट है वो ये कह दे कि अब आप इसको विघटित कर दीजिए, अब आप हम नया इलेक्शन चाहते हैं, तो उस कंडीशन में भी प्रेसिडेंट ही उसको क्या करते हैं, विघटित करते हैं, प्रेसिडेंट ही उसको समाप्त करते हैं उस लोकसभा को, और नई इलेक्शन फिर होते हैं। तो नया सेशन, नया सेशन लाना हो, ठीक है, दो बीच, दो के बीच में सिक्स मंथ से अधिक का गैप ना होने पाए, सेशन को समाप्त करना हो, एंड करना हो, या फिर लोकसभा को विघटित करना हो, उसको समाप्त करना हो, तो ये सारे डिसीजन कौन लेता है? ये सारे डिसीजन जो लेता है ये प्रेसिडेंट लेता है। और जिनमें उसमें से ये वाले जितने हैं ये तो ऑलमोस्ट प्रेसिडेंट अपने से ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह से लेता है, लेकिन ये वाला उसके लिए पूरी बाउंडेशन है कि अगर मान लीजिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बैठक नहीं भी बुला रहा है तो भी ये उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रेसिडेंट का कि यहाँ पे बैठक होगी ही होगी विद इन सिक्स मंथ। यहाँ पर भी उसको अपने डिसीजन लेने हैं, लेकिन जनरली क्या होता है यहाँ पर ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से होता है, लेकिन ये वाला ये उसको अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी पर उसको लेना ही लेना होगा। मतलब अगर इसको वो फुलफिल नहीं कर रहा है तो वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं फॉलो कर रहा है। और इस केस में अगर कोई कहे कि हाँ उस पर इम्पीचमेंट चला देना चाहिए तो चलाया जा सकता है। क्यों? क्योंकि ये उसको कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी दी गई है और यहाँ पर उसने कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी को अपने पूरा नहीं किया है। ठीक है, तो ये हमारे Article 85 की बातें थी। 86 क्या कहता है Article 86? सदनों में अभिभाषण और उनके संदेश भेजने। मतलब क्या होता है, मान लीजिए Parliament का सेशन चल रहा है और कोई बिल ऐसा आया हुआ है या प्रेसिडेंट के पास में है या कोई ऐसा मैटर है जिस पर प्रेसिडेंट को लगता है कि इस पर Parliament में डिस्कशन होना चाहिए, इस पर Parliament में क्या होना चाहिए, डिस्कशन होना चाहिए, तो वो क्या करता है, वो अपना मैसेज भेजता है। किसको भेजता है? मैसेज भेजता है लोकसभा या राज्यसभा, जहाँ पर भी उसको आवश्यकता लगती है कि यहाँ पर इसका डिस्कशन होना चाहिए। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी Article 86 के तहत राष्ट्रपति को दी गई है। अब मान लीजिए कोई ऐसा बिल है जो बहुत समय से पेंडिंग है और गवर्नमेंट उसको टाले जा रही है, ला ही नहीं रही है, और तब अगर प्रेसिडेंट को ऐसा लगे कि ये चीज़ लाई जानी चाहिए Parliament में, तो वो उस समय भी एक डायरेक्शन देगा कि हाँ अब आप इसको बहुत देर समय से पेंडिंग रखे हुए हैं, इसको आप Parliament के समक्ष ले आइए, उस पर डिस्कशन करवाइए, उस पर विचार करवाइए और जो भी वोटिंग वगैरह का प्रोसेस है उसको कंप्लीट करवाइए। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी 86 के तहत प्रेसिडेंट को है कि अगर किसी बात पर डिस्कशन करना हो, कुछ भी करवाना हो, तो वो सारी चीज़ें भी वो करवाता है। उसके बाद आप जनरली सामान्यतः देखते होंगे हमेशा से कि जैसे 2019 में इलेक्शन हुआ, 2014 में इलेक्शन हुआ, 2009 में इलेक्शन हुआ, जब भी इलेक्शन होता है तो उसका जो पहला सेशन हो रहा होता है, फर्स्ट सेशन, पहला सत्र, उसकी शुरुआत जो होती है वो कौन करता है, वो प्रेसिडेंट करता है।
प्रेसिडेंट करता है। ठीक है, तो मतलब क्या होता है, प्रेसिडेंट जो होता है लोकसभा की पहली बैठक को इलेक्शंस के बाद में, या फिर, या फिर किसी फाइनेंशियल ईयर का या ईयर का किसी वर्ष का, जैसे अभी बजट सत्र शुरू हुआ तो उस वर्ष का पहला ये सेशन था, बजट सत्र जब शुरू हुआ तो सेशन का पहला, साल का पहला सत्र था ये, तो इस केस में क्या होता है, प्रेसिडेंट पहली सीटिंग को प्रेसिडेंट संबोधित करते हैं लोकसभा के इलेक्शन के बाद में, या फिर किसी सत्र के पहले सत्र को, किसी साल के पहले सत्र को कौन संबोधित करता है सबसे पहले, राष्ट्रपति संबोधित करते हैं, अपना वहाँ पर वो स्पीच देते हैं, वो अपना स्पीच देते हैं। और अगर प्रेसिडेंट को ऐसा लगता है कि जॉइंट सिटिंग होनी चाहिए तो प्रेसिडेंट जॉइंट सिटिंग भी कराते हैं। जॉइंट सिटिंग से मतलब क्या हुआ यहाँ पर कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों के मेंबर बैठेंगे और उनको वो अपनी स्पीच देंगे, अपना अभिभाषण देंगे। और जनरली इस स्पीच में क्या होता है, इस स्पीच में भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो उसके प्लान्स होते हैं, जो उसके आइडिया होते हैं, वो बताती है, वो उसको बताती है अपने प्लान्स और आइडिया, और वही स्पीच वो देता है। क्योंकि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसके बिहाफ पर काम कर रही होती है, प्रेसिडेंट के बिहाफ पर ही काम कर रही होती है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जितने भी काम किए होते हैं, वर्क या तो कर चुके हैं या फ्यूचर में करने वाले हैं, ठीक है, तो उन सभी चीज़ों का हिसाब किताब प्रेसिडेंट देते हैं अपनी स्पीच में, अपनी स्पीच में, ठीक है। और उसके बाद में जो वो भाषण देते हैं उस पर डिस्कशन होता है, फिर उसके बाद में डिस्कशन होता है, अलग-अलग मेंबर्स अपनी अपनी बातें रखते हैं, अपनी अपनी बातें जब रखते हैं तो उसके बाद एक वोट ऑफ थैंक्स होता है अंतिम दिन कि हाँ राष्ट्रपति को धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया जाता है कि हाँ धन्यवाद, उन्होंने अपनी बातें रखी। और सबसे लास्ट में उसमें डिस्कशन में जितने भी क्वेश्चन उठे रहते हैं प्राइम मिनिस्टर उसका जवाब देते हैं और साथ साथ में प्रेसिडेंट की स्पीच पे उनको धन्यवाद दिया जाता है। तो ये सारी प्रोसेस चलती हैं जिसको अक्सर आप सुनते हैं और देखते हैं टीवी पर, ठीक है। तो ये सारे काम जो किए जाते हैं किसके अकॉर्डिंग किए जाते हैं, आर्टिकल 87 के अकॉर्डिंग किए जाते हैं, ठीक है। तो 85 हो गया, 86 हो गया, 87 हो गया। अब आते हैं 88 पर। 88 क्या करता है, मिनिस्टर्स और महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल, जो भी मिनिस्टर हैं और जो भी अटॉर्नी जनरल हैं, अटॉर्नी जनरल का जो पोस्ट होता है आर्टिकल 76 के राउंड होता है के से होता है, इस बात को याद रखिएगा। बाकी उनके बारे में हम जब पढ़ेंगे तब डिटेल उनका देखेंगे। तो देखिए, मान लीजिए जैसे अरुण जेटली थे, अरुण जेटली जी थे, अभी तो नहीं हैं, जब ये इलेक्शन जीते थे तो जीते नहीं थे, ये इलेक्शन लड़े थे लोकसभा का, ठीक है। नवजोत सिंह सिद्धू की सीट काटकर इनको अरुण जेटली को दी गई थी पंजाब में, और यहीं से सिद्धू जो थे बीजेपी के अगेंस्ट में जाना शुरू कर दिए थे। तो सिद्धू की वो वहाँ से हमेशा जीतते रहते थे, लेकिन सिद्धू को सीट काट करके इनको दी गई अरुण जेटली को। लेकिन लोकसभा का इलेक्शन अरुण जेटली हार गए, ये हार गए। तो अब क्या हुआ, अरुण जेटली इलेक्शन तो हार गए, लेकिन बीजेपी के बहुत बड़े लीडर थे, तो इनको क्या किया गया, राज्यसभा में भेजा गया, राज्यसभा में भेजा गया और फाइनेंस मिनिस्टर भी बनाए गए, फाइनेंस मिनिस्टर भी बनाए गए। तो अब ये मेंबर ऑफ Parliament कहाँ पर है, राज्यसभा में है। और बाकी गवर्नमेंट के जो मंत्रिपरिषद के अधिकतर मेंबर हैं कहाँ पर हैं, वो लोकसभा में हैं। अब लोकसभा में जो मेंबर्स होते हैं, जैसे अपोजिशन में जो है, जैसे राहुल गांधी हैं, ठीक है, और कोई भी हो सकता है, मुलायम सिंह हो सकते हैं, लालू जी तो जेल महल मान लीजिए लालू जी वहाँ पर हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं गवर्नमेंट के किसी डिसीजन से या फिर कोई पॉलिसी लाई है संबंधित किसी भी मिनिस्ट्री से, कैसे फाइनेंस मिनिस्ट्री से कोई रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना पूछा उन्होंने, तो अब उसका आंसर देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसके मिनिस्टर की होगी, यानी कि अरुण जेटली की होगी। अब क्वेश्चन पूछा गया है लोकसभा में और ये हैं राज्यसभा के मेंबर, तो क्या यहाँ पर ये आंसर देंगे? तो हाँ, यही है, यही इसमें कहा गया है। 88 में यही कहा गया कि जो मिनिस्टर होते हैं, जो मिनिस्टर होते हैं उनको लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों में ही पार्टिसिपेट करने की परमिशन है, दोनों में ही पार्टिसिपेट वो कर सकते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के जितने भी मेंबर होंगे, अगर वो लोकसभा में सब मेंबर हैं और राज्यसभा में क्वेश्चन उठ रहा है, राज्यसभा में के मेंबर हैं, लोकसभा में क्वेश्चन उठ रहा है, तो वहाँ पर वो उसका उत्तर दे सकते हैं। जैसे जब अमित शाह होम मिनिस्टर बने तो उस समय उन्होंने पिछली गवर्नमेंट में जैसे ये इनको राज्यसभा में भेजा गया, तब भी ये मतलब उस समय तो मिनिस्टर नहीं थे, लेकिन अभी फ़िलहाल क्या थे, अभी जैसे राज्यसभा के मेंबर है इनको वो बनाया गया, तो ये लोकसभा में भी आते हैं अपने विचार व्यक्त करने। अगर ये लोकसभा में है तो राज्यसभा में भी जा सकते हैं। जो भी मिनिस्टर होता है उसको दोनों जगह पे जाने की अनुमति होती है। साथ ही अगर कोई ऐसी कमेटी बनी है जिसमें वो मेंबर है, आगे आप पढ़ेंगे कि लोकसभा की और राज्यसभा की कुछ कमेटियां बनाई जाती हैं, जो, जो भी पॉलिसी वगैरह आती है उसकी एक कोई जांच वगैरह करनी है, उस पर कुछ डिस्कशन करना है तो कमेटी बनाई जाती है। तो अगर राज्यसभा की अगर वो कमेटी है और मेंबर वो लोकसभा का है, लेकिन उसको उस कमेटी में डाला गया है एज अ मिनिस्टर, तो वो उस कमेटी में भी जाएगा, उसमें भी बैठक में भाग लेगा। और एक क्वेश्चन कौन बनेगा करोड़पति में बहुत पहले पूछा गया था कि कौन वो ऐसा अधिकारी है जिसको Parliament का मेंबर नहीं होते हुए भी उसको Parliament में भाग लेने की अनुमति है, तो वो है attorney general. Attorney general parliament का सदस्य नहीं है, ना लोकसभा का ना राज्यसभा का, बट कॉन्स्टिट्यूशन ने उसको ये पावर दे रखी है। कॉन्स्टिट्यूशन ने उसको पावर दे रखी है Article 88 के राउंड ही से ही कि वो क्या कर सकता है, वो पार्टिसिपेट कर सकता है लोकसभा में और राज्यसभा में उसकी बैठकों में। लोकसभा और राज्यसभा की जो बैठक हो रही वहाँ पर जो गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसका वो उत्तर भी दे सकता है और पार्टिसिपेट भी कर सकता है अकॉर्डिंग टू Article 88। लेकिन अब एक कंडीशन भी लगाई गई है दोनों के, ये अटॉर्नी जनरल जो होता है पार्टिसिपेट तो करेगा, लेकिन अगर जहाँ पर वोट देने की बात आएगी तो ये वोट नहीं दे सकता, केवल बात रख सकता है गवर्नमेंट के बिहाफ पे, लेकिन वोट नहीं कर सकता। इसी तरीके से अगर कोई मेंबर, अगर कोई मेंबर लोकसभा का है और राज्यसभा में वो गया है, अपनी बात रख रहा है और वोटिंग राज्यसभा में हो रही है, तो राज्यसभा में वोट वो नहीं कर सकता है। और अगर कोई राज्यसभा का मेंबर है और लोकसभा में अपनी बात रख रहा है, वोटिंग लोकसभा में हो रही है, तो वो यहाँ पर वोट नहीं डाल सकता। जो जिस हाउस का होगा, जिस हाउस का होगा, अगर वो लोकसभा में है, लोकसभा का मेंबर है तो लोकसभा में ही वोट डालेगा, अगर वो राज्यसभा में है तो राज्यसभा में ही वोट देगा। और अटॉर्नी जनरल जो होता है वो ना लोकसभा में दे सकता है ना वो राज्यसभा में दे सकता है, वो केवल वहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकता है और जो कमेटीज़ वगैरह होती हैं उसमें भी वो पार्टिसिपेट कर सकता है। ठीक है, तो ये बात हो गई किसके, 88 के अकॉर्डिंग। ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, कि किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग राष्ट्रपति प्रथम सेशन को संबोधित करते हैं, किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग राष्ट्रपति संदेश भेजते हैं, किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग जो मिनिस्टर होते हैं दोनों हाउसेस में जाकर अपनी बात रख सकते हैं, क्या वो दोनों जगहों पे वोट कर सकते हैं, क्या अटॉर्नी जनरल पार्टिसिपेट कर सकता है, वो कौन है जो पार्टिसिपेट कर सकता है, क्या वो वोट दे सकता है। ये सारे के सारे क्वेश्चन पूछे जाते रहें और पूछे जाते रहेंगे और कुछ नए क्वेश्चन नहीं बनते हैं प्री में। ऐसे ही मल्टीपल, जैसे अब क्वेश्चन बड़ा बनाना है, वन टू थ्री फोर पॉइंट बना दिए, एक रॉन्ग टाइम डाल दिया, अब पूछ लेगा वन थ्री फोर सही है, वन टू थ्री सही है, वन टू फोर, ऐसे ही क्वेश्चन बना के कंफ्यूज किया जाता है। इसलिए क्वेश्चन कोई टफ नहीं होता है, बस उसको समझना रहता है, पढ़ना रहता है। अब Article 89 और 90 पे आते हैं।
89 क्या कहता है, जैसे लोकसभा की बैठक होती है तो उसमें लोकसभा का स्पीकर होता है ना, जैसे बिरला जी हैं अभी लोकसभा का स्पीकर होता है, वैसे ही राज्यसभा में क्या होते हैं, सभापति होते हैं। जो हेड होता है उसका, जो कंट्रोल करता है राज्यसभा को, वो उसको सभापति कहते हैं। और ये सभापति जो होते हैं, प्रेसिडेंट जो होते हैं, कहाँ के, राज्यसभा के, अकॉर्डिंग टू 89 भारत के वाइस प्रेसिडेंट, भारत के वाइस प्रेसिडेंट जो होंगे वही क्या होते हैं, राज्यसभा के सभापति होते हैं। राज्यसभा के प्रेसिडेंट कौन होंगे, राज्यसभा के प्रेसिडेंट जो हेड होंगे वो कौन होंगे, वाइस प्रेसिडेंट, भारत के, इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट होंगे। ठीक है, तो जैसे अभी प्रेजेंट में एम वेंकैया नायडू हमारे उपराष्ट्रपति हैं, तो यही क्या रहेंगे, यही राज्यसभा के सभापति भी हैं और इसके लिए इनको अलग से कोई सैलरी वगैरह नहीं मिलती है। ये इसके बाय डिफ़ॉल्ट कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है कि पदेन सभापति यही रहेंगे जो भारत का उपराष्ट्रपति होगा। अब मान लीजिए ये कहीं पर बिजी हैं, कहीं पर बिजी हैं, तो उस समय ये राज्यसभा में नहीं आ सके, तो उस समय क्या होगा, उस समय के लिए जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं वो अपने आप में एक उपसभापति चुनते हैं, वाई एक तरीके से वाइस प्रेसिडेंट एक तरीके से अपना राज्यसभा का ये चुनते हैं। जब भी उपराष्ट्रपति सभापति की तरह से वो मौजूद नहीं है तो उस समय वो ये कार्य कौन करते हैं, राज्यसभा का, जिसको भी ऐसा चुने उप सभापति राज्यसभा का, वो ये काम करेगा। तो आर्टिकल 89 किसके बारे में बता रहा है, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति के विषय में। ठीक है, अब मान लीजिए 90 में आ जाते हैं, वाइस प्रेसिडेंट जो हैं उनका पोस्ट खाली है, या फिर प्रेसिडेंट का पोस्ट खाली है और वाइस प्रेसिडेंट उस समय प्रेसिडेंट की तरह से काम करने लगे, तो ऐसी कंडीशन में तो कोई उपराष्ट्रपति है ही नहीं, मतलब उस समय तो क्या हुआ, उपराष्ट्रपति का पोस्ट जो हो गया वो खाली हो गया है। तो अब क्या होगा, तो उस समय में जो राज्यसभा का उपसभापति होगा, जिसको वहाँ के मेंबर्स ने सेलेक्ट किया है, वो सभापति का काम देखेगा, वो सभापति का काम देख रहा होगा। ठीक है, अब मान लीजिए उपसभापति जो है, उपसभापति जो है वो क्या हो, वो मेंबर ही ना रहे राज्यसभा का, उसकी मेंबरशिप ख़त्म हो जाए, तो उपसभापति तो रह ही नहीं गया वो। तो उस समय क्या होगा, उस समय क्या होगा, उस समय दूसरा उसके बाद में किसी और को सेलेक्ट किया जाएगा, वो रहेगा उपसभापति का काम करेगा। या फिर सभापति को वो रिज़ाइन भी दे दे। अगर उपसभापति जो है, समझिएगा ध्यान से, क्वेश्चन पूछा जाता है कि राज्यसभा का उपसभापति किसको रिज़ाइन देता है, तो वो सभापति को रिज़ाइन देता है। मतलब किसको रिज़ाइन दे रहा है, वो वाइस प्रेसिडेंट को ही दे रहा है, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट ही तो सभापति है राज्यसभा का। तो अगर वो रिज़ाइन दे देता है तो उसकी सीट खाली हो गई। तो इस समय क्या होता है, उस समय भी राज्यसभा राज्यसभा किसी एक मेंबर को इलेक्ट करेगी और कहेगी कि हाँ तुम अब उपसभापति का काम देख सकते हो। तो ये चीज़ें भी रहती हैं, ठीक है। ये बात भी आर्टिकल 90 में बताई गई है, ठीक। तो अगर सभापति अपने काम को नहीं कर सक रहे हैं, उपसभा, एक चीज़ और थोड़ा सा और देख लीजिएगा, 90 में और 91 ये दोनों ही हमारे क्या हैं, दोनों ही हमारे उनके पोस्ट के अकॉर्डिंग हैं कि अगर वाइस प्रेसिडेंट पोस्ट पे नहीं है या फिर उपसभापति पोस्ट पे नहीं है। 91 ये बता दे रहा है कि कब वो खाली हो जा रहे हैं, और जितनी भी कंडीशन मैंने बताई कि उस समय कौन काम करेगा वो कंडीशन 91 में दी गई है। 90 ये बताता है कि कब कब खाली हो जाएगा, कब कब खाली हो जाएगा। मान लीजिए जैसे वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट का काम करने लगा, या फिर वाइस प्रेसिडेंट का पोस्ट ही खाली हो गया है, वो इस समय पोस्ट पर नहीं है। उपसभापति की राज्यसभा की मेंबरशिप खत्म हो गई, राज्यसभा से उसने रिजाइन दे दिया या उसको हटा दिया गया सदस्यों के द्वारा कि अब तुम उपसभापति नहीं रहोगे। ये सारी बातें बता दी गई किसमें, 90 में। 91 में क्या बता दिया गया, 91 में ये कह दिया गया है कि अगर ये सारी कंडीशन के अकॉर्डिंग ये लोग पोस्ट खाली हो जाते हैं तो ये ये कंडीशन अप्लाई होगी, ये ये इसका काम देखेंगे। जैसे मैंने बताया कि वाइस प्रेसिडेंट अगर नहीं है तो उपसभापति उसका काम देखेगा, उपसभापति नहीं है तो उसकी जगह पे नया मेंबर इलेक्ट किया जाएगा, और ये नया मेंबर इलेक्ट करने का प्रोसेस एक राज्यसभा की रूल बुक होती है उसमें मेंशन किया गया है, उसके अकॉर्डिंग सब होता है, ठीक है। इस रूल बुक के बारे में हमको कुछ भी नहीं पढ़ना होता है। तो ये सारी बातें 90 और 91 में है। एक बात और किसी चीज़ में है, एक बात यहाँ पर और डिसाइड करनी होती है। देखिए ये सारी बातें वही जो मैंने आपको समझाई हैं वही है, इसमें कुछ अलग से नहीं है। जब भी सभापति को या उपसभापति को उनके पद से हटाने की बात हो रही हो, मतलब वाइस प्रेसिडेंट को या फिर जो राज्यसभा का जिसको भी उपसभापति चुना गया है उसको कहा जा रहा हो कि आप अपना काम ठीक से नहीं कर रहे हैं, या फिर जो भी रूल हो, जो भी कारण हो, उसको कहा जाए कि अब आपको पोस्ट से हटना हो, तो उस पोस्ट, पोस्ट से उनको हटाने की जब प्रोसेसिंग चल रही हो, उसको पोस्ट से हटाने की जब प्रोसेसिंग चल रही होती है तो उस समय वो वहाँ पर सभापति का काम अपने नहीं देख सकते हैं, उस समय वो अपने सभापति का काम नहीं देख सकते हैं। और अगर जैसे प्रेसिडेंट के, वाइस प्रेसिडेंट के अगेंस्ट में ये चल रहा है तो वाइस प्रेसिडेंट उस समय उप सभापति नहीं बन सकते, वो खाली रहेंगे, उनकी जगह पे उपसभापति जो होंगे वो सभापति का काम करेंगे। अगर उपसभापति के अगेंस्ट में चल रहा है तो वो भी क्या करेंगे, यहाँ पर नहीं आ सकते हैं सभापति का काम देखने के लिए। मतलब जिसको भी हटाने की प्रक्रिया चल रही है वो क्या करेगा, वो कहा जा रहा है कि तुम ठीक से काम नहीं कर पा रहे हो, तुम यहाँ पर प्रक्रिया तुमको हटाने की चल रही है, तुम इस समय हमको लीड नहीं कर सकते हो, तुम सभापति इस समय नहीं बन सकते हो। ये बात किसमें बताई गई है? Article 92 में। ये बात Article 92 में बताई गई है, ठीक है। और अपनी बात ये रख सकते हैं, अगर इनको प्रोसेस चल रहा है कि ठीक से काम नहीं कर सकते हो तो बस आरोप लगा देने से नहीं होगा। डेमोक्रेसी है, हर किसी को बात रखने का अधिकार है, तो ये भी अपनी बात रख सकते हैं, लेकिन वोट ये नहीं दे सकते हैं, वोट नहीं दे सकते हैं। तो 89 से लेकर 92 तक की जो कहानी है वो पूरी की पूरी क्या है? राज्यसभा के स्पीकर यानी कि सभापति और उपसभापति के विषय में, राज्यसभा के प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के विषय में बात करता है, ठीक है। 89 और 90, जो 89 क्या कहता है कि वाइस प्रेसिडेंट होगा जो वो राज्यसभा का सभापति होगा, और अगर president busy, vice president busy है तो उसके लिए एक उपसभापति होगा जिसको राज्यसभा के मेंबर्स ही इलेक्ट करेंगे। ये बात हो गई। 90 क्या कहता है कि इनके पोस्ट खाली कैसे हो सकते हैं। 91 क्या कह सकता है, अगर पोस्ट खाली है तो उसको भरा कैसे जाएगा, उस समय पे कौन काम करेगा सभापति का। 92 क्या कहता है कि अगर किसी को हटाने की प्रक्रिया चल रही तो वो उस समय सभापति का काम नहीं करेगा। ये चार Articles हमारे जो हैं ये राज्यसभा के अकॉर्डिंग हैं। फिर 93 आ जाता है। 93 सेम वही काम कहता है जो 89 कहता है। जैसे वहां पर सभापति और उपसभापति होते थे, यहाँ पर अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, मतलब स्पीकर और वाइस स्पीकर एक तरीके से होते हैं, यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। तो लोकसभा के ये जो होते हैं, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट होगा। लोकसभा के जो मेंबर्स होते हैं, जो लोकसभा के इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, वो अपने आप में एक इलेक्ट करते हैं कि ये हमारा स्पीकर होगा। और जनरली क्या होता है, जिसकी मेजॉरिटी रहती है, यानी कि जो गवर्नमेंट फॉर्म करता है उसी के पास मेजॉरिटी है, तो वोटिंग में तो वही जीतेगा, तो उसी की पार्टी का लोकसभा का अध्यक्ष होता है। और डेमोक्रेसी है, सबको बोलने का मौका मिलना चाहिए, तो इस तरीके से किया जाता है कि जो उपाध्यक्ष रहेगा वो अपोजिशन का सामान्यतः बनाया जाता है, ठीक है, कि आपको भी अपनी बात रखने का मौका मिले, आपको ऐसा ना लगे कि सब हम अपने मनमानी कर रहे हैं। तो स्पीकर तो पार्टी का होता है, उपाध्यक्ष जनरली अपोजिशन का होता है, अध्यक्ष जो हो गया, स्पीकर जो हो गया, गवर्नमेंट जो भी गवर्नमेंट है उसी की पार्टी का रहता है जनरली। लेकिन दोनों का ही इलेक्शन होता है, दोनों का ही इलेक्शन होता है, इलेक्शन उन मेंबर्स में से होता है, ठीक है। ये कौन कहता है? Article 93 कहता है कि 93 में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद होगा, इनका इलेक्शन होगा और इनके मेंबर्स आपस में से इनको चुनते हैं।
94 क्या कहता है? वही बात जो 90 में राज्यसभा के लिए थी, कैसे उनका पोस्ट ख़त्म होगा या फिर कह सकते हैं कैसे वो अपने, अगर वो पोस्ट से अपने हटेंगे, ये बातें इसमें कही गई। यदि कोई मेंबर लोकसभा की सदस्यता उसकी समाप्त हो जाए, ठीक है, मान लीजिए वो स्पीकर है और वो बन जाए प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट बना दिया जाए उसको, तो उसकी सदस्यता तो यहाँ से खत समाप्त हो ही जाएगी अपने आप ही। वहाँ पर प्रेसिडेंट अब बन गया तो इस लोकसभा में तो आने से रहा, तो यहाँ पर वो समाप्त हो, या फिर किसी और कारण से उसकी मेंबरशिप चली जाती है या वो रिज़ाइन दे देता है कुछ भी, तो उसकी सदस्यता नहीं रहती, तो उसका पद अब स्पीकर वो नहीं रह सकता है। यदि अध्यक्ष है, स्पीकर है, तो स्पीकर अध्यक्ष जो होते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोकसभा का अध्यक्ष अपना रिज़ाइन किसको देता है, लोकसभा का स्पीकर अपना रिज़ाइन किसको देता है, तो वो उपाध्यक्ष को अपना रिज़ाइन दे सकता है, वो उपाध्यक्ष को अपना रिज़ाइन दे देता है, ठीक है। और जब वो रिज़ाइन दे देगा तो फिर पोस्ट खाली हो गई। इसी तरीके से अगर उपाध्यक्ष को रिज़ाइन देना है तो वो स्पीकर को दे देता है। दोनों मतलब वाइसी वर्सा एक दूसरे को रिज़ाइन देते हैं अपने सिग्नेचर करके प्रॉपर वे में, ठीक है। और अब ये तो पोस्ट पर मेंबर नहीं रहा, रिज़ाइन दे दिया, लेकिन अगर मेंबर चाहें तो जैसे उन्होंने इनको बनाया था मेजॉरिटी से, वैसे ही मेंबर्स चाहें तो मेजॉरिटी से इनको हटा भी सकते हैं। तो इस तरीके से 94 जो है इनकी पद की हटने की बात करता है, ये किस तरीके से अपने पोस्ट से हट सकते हैं, ठीक है। तो 94 में ये सारी बातें कही गई हैं। और अगर मान लीजिए हटाना है स्पीकर को, स्पीकर को हटाना है तो ऐसा नहीं होगा कि नहा धो के उठे, मन किया कि यार स्पीकर को ठीक नहीं काम कर रहा है, इसको चलो हटा देते हैं, तो ऐसा नहीं होगा कि चले और सो के उठे और आ गए लोकसभा में कहे कि भैया हम तुमको हटाने का प्रोसेस शुरू कर रहे हैं, इस तरीके से नहीं होगा। उसको प्रॉपर 14 डेज़ के पहले नोटिस देनी पड़ती है, 14 डेज़ पहले उसको नोटिस देनी पड़ती है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कितने दिन की नोटिस दी जाती है जब वो पहली बात अपनी मतलब उसको पद से हटाना है, तो 14 डेज़ की नोटिस दी जाती है और उसको भी बात रखने का मौका दिया जाता है, लेकिन वोट देने का मौका उसको भी नहीं होता है, ये बात भी याद रखिएगा, ठीक है। वोट देने का अधिकार उसको भी नहीं होता है। 95 वही का बात कर रहा है जैसे जो वहाँ पर 91 में था, सेम वही बात। अगर स्पीकर नहीं है तो उसकी जगह स्पीकर की जगह पे डिप्टी स्पीकर ही काम करता है। डिप्टी स्पीकर भी नहीं है तो लोकसभा अपने रूल बुक से किसी को इलेक्ट करती है कि हाँ ये इलेक्ट करे, उसकी जगह पे वो काम करेगा, वही चीज़ है। ये नहीं है तो ये काम करेगी, ये नहीं है तो इसकी जगह पे ये इलेक्ट हो जाएगा। ये सब कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती, बस याद रखिएगा कि 95 में दिया गया है।
91 जो चीज़ राज्यसभा के लिए है, 95 वो लोकसभा के लिए है, 89 जो राज्यसभा के लिए है, 93 वो लोकसभा के लिए है, 90 जो राज्यसभा के लिए है, 94 वो लोकसभा के लिए है। ठीक है, इतनी चीज़ों को आप याद रखिएगा, समझिएगा। 96 में जो, जो मैंने वही बात अभी मैंने की कि उसको पद से हटाना है तो क्या करना है, तो पद से हटाना है तो सिंपल से वही बात है जो अभी बात कही कि उसको 14 डेज पहले उसको नोटिस तो दिया ही जा रहा था, लेकिन साथ में उसको अपनी बात रखने का मौका दिले मिलेगा, और मौका अगर मिल रहा है तो उसके बाद में दूसरी चीज़ क्या रहेगी, उसको वोट देने का पावर नहीं रहेगा, बात रखने का रहेगा लेकिन वोट नहीं दे सकता है। और जिस समय उसको हटाने की प्रक्रिया चल रही है, प्रोसेस चल रही है, उस समय वो स्पीकर का काम भी नहीं देखेगा, उस समय स्पीकर का काम नहीं देखेगा। अगर स्पीकर को हटा रहे हैं तो स्पीकर स्पीकर नहीं रहेगा उस समय, डिप्टी स्पीकर उसका काम देखेगा, डिप्टी स्पीकर को हटा रहे हैं तो स्पीकर तो देख ही रहा है। ठीक है, वही बात 96 में है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। और वोटिंग का पावर आर्टिकल 100 के अकॉर्डिंग उस समय इनके पास नहीं रहता है। जो आर्टिकल 100 सामान्यतः जो कभी वोटिंग होती तो आर्टिकल 100 के अकॉर्डिंग ही मेंबर्स को Parliament में वोट देने का पावर रहता है, लेकिन जब उनको हटाने की प्रक्रिया चल रही होती उस समय वो वोट नहीं दे सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में अगर कोई जैसे किसी के मेंबर कब नहीं रह सकता है, वो कोई लोकसभा का मेंबर है या राज्यसभा का मेंबर है तो उसकी उसका पोस्ट कब ऐसा रहेगा कि हाँ अब वो लोकसभा का या राज्यसभा का मेंबर नहीं रह सकता है, तो वो बात बताई गई है आर्टिकल 101 में। एक बार रिवाइज करिएगा, बहुत बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन बस आप इतना याद रखिएगा कि 89 से 93, 89 से 92 और 93 से 96 लोकसभा के हैं, तो कभी आप भूलेंगे नहीं। 89 प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, 90 उनका पोस्ट खाली होना, वैकेंट होना, 91 वैकेंट कंडीशन में कैसे काम होगा, 92 उनकी जो प्रक्रिया होगी जिसमें हटाने का वो उस तरह से किस तरह से चलेगा। सेम वही चीज़ 93 से 96, इतना कंफ्यूजिंग कुछ भी नहीं है अगर आप देखेंगे फिर से समझेंगे ठीक से तो। 101 क्या कहता है कि कोई भी मेंबर लोकसभा और राज्यसभा दोनों का भी मेंबर नहीं रह सकता। अगर वो दोनों का इलेक्टेड हो गया है तो किसी एक से उसको रिजाइन करना ही पड़ेगा, एक का मेंबर ही वो रह सकता है, दोनों का मेंबर वो नहीं रह सकता। साथ ही जैसे अभी अखिलेश यादव यूपी में, अखिलेश यादव यूपी में विधानसभा का इलेक्शन भी लड़े, लेजिस्लेटिव असेंबली का भी लड़े, ठीक है, और जीत गए, और मेंबर ऑफ Parliament भी वो पहले से थे, तो क्या हुआ, उनको उन्होंने मेंबर ऑफ Parliament से रिज़ाइन दिया। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि किसी स्टेट की विधानसभा और मेंबर ऑफ Parliament आप दोनों साथ में उसके सदस्य नहीं रह सकते हैं। Parliament के और लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों के मेंबर भी साथ में नहीं रह सकते हैं। अगर ऐसा है तो आपको रिज़ाइन देना पड़ेगा। अगर आपको ऐसा है कि दोनों के हो जा रहे हैं, सेलेक्ट हो जा रहे हैं, तो आपको रिज़ाइन देना होगा। और रिज़ाइन किसको देंगे? अगर लोकसभा के मेंबर हैं तो स्पीकर को देंगे, और राज्यसभा के मेंबर हैं तो प्रेसिडेंट को वहाँ के देंगे, यानी कि उप, यानी कि सभापति को देंगे, ठीक है। और एक बात, आप रिज़ाइन दे दिए, लेकिन इस रिज़ाइन पे फाइनल डिसीजन लोकसभा का स्पीकर और राज्यसभा का प्रेसिडेंट ही लेगा। वो ये चेक करेगा कि कहीं आप किसी के प्रेशर में आकर तो अपना रिज़ाइन नहीं दे रहे हैं, वो ऐसा तो नहीं हुआ कि आपको कोई लाभ लालच दिया गया है, लाभ दिया गया है और आप उसके दबाव में आकर ये रिज़ाइन अपना पोस्ट खाली कर रहे हैं, ठीक है। तो ये डिसीज़न लेने का फाइनल पावर कि उसका स्वीकार करना है कि नहीं करना है, ये स्पीकर को और उसको दिया गया है, ठीक है। तो यही बात इतनी ही आज हम लोग करते हैं। एक बार फिर से इसको रिवाइज़ करिएगा, इसमें क्या कौन-कौन से पॉइंट्स दिए गए हैं। बहुत ही सिंपल सिंपल से थे। सेशन बुलाने वाला था, सेशन को संबोधित करना था, मिनिस्टर का दोनों साइड में पार्टिसिपेट लेना था, अटॉर्नी जनरल का पार्टिसिपेट लेना था, राज्यसभा का सभापति, लोकसभा का स्पीकर, उनके बारे में सारी चीज़ें, और मेंबर्स अगर किसी दोनों जगह, दो जगह पे इलेक्ट हो जाते हैं तो रिज़ाइन करने का प्रोसेस। इतना ही चीज़ें हमने पढ़ा है, इतनी ही चीज़ें पूछी जाती हैं, अलग-अलग वर्डिंग्स, लैंग्वेज बस बदल दिए जाते हैं, ठीक है। तो आगे हम लोग जो अभी इसमें करेंगे, बाकी के Articles को और आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में।